All of you. Sir हमारे बस में ये एग्ज़ाम क्लियर करना नहीं है। सर हम बार बार कोशिश कर रहे हैं लेकिन ये चीज़ें हमसे क्लियर हो ही नहीं पा रही। अगर आपको ऐसा लग रहा है, अगर आप ऐसा सोच रहे हो, कई बार फेल होने के बाद अगर आपके दिमाग में कुछ इस प्रकार की चीज़ें आ रही हैं, तो याद रखिए कि जिस रास्ते पर आप चल रहे हैं एक ना एक दिन वो मंजिल आपको ज़रूर मिलेगी जिसको प्राप्त करने के लिए इतने सालों से, इतने दिनों से आप इतनी कड़ी मेहनत जो है वो कर रहे हैं। आपके लिए बस एक ही चीज़ कहूँगा कि आप अपनी तैयारी करते रहिए, आप पढ़ाई करते रहिए और एक दिन ऐसा समय ज़रूर आएगा कि आपका ये जो संघर्ष होगा वो संघर्ष एक दिन रंग लाएगा। आपके लिए मेरे पास कुछ लाइनें हैं, अगर मैं इसकी बात करूं तो तेरे गिरने में तेरी हार नहीं, तू इंसान है अवतार नहीं, गिर उठ चल दौड़ फिर भाग, क्योंकि जीवन संक्षिप्त है इसका कोई सार नहीं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए आप अपनी मेहनत जो है वो करते रहिए और एक दिन जरूर आएगा कि आप अपनी मंजिल को प्राप्त करेंगे, राइट। चलिए आज शुरू करते हैं और current affairs से रिलेटेड अगली क्लास के बारे में बात करते हैं और देखते हैं कि देश और दुनिया में क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्म रखती हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो जो लास्ट क्लास में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था और मैंने ये पूछा था कि when is the national doctors day जो है कब मनाया जाता है, सेलिब्रेट एवरी ईयर कब मनाया जाता है डॉक्टर्स डे, तो इसका राइट आंसर जो है वो 1 जुलाई था। और 1 जुलाई को ही मैंने आपको बताया था कि तीन चीज़ें आपको याद रखनी है। एक आपको याद रखना है कि 1 जुलाई को डॉक्टर डे भी मनाया जाता है, 1 जुलाई को अगर हम बात करें तो सीए डे भी मनाया जाता है और 1 जुलाई को ही जीएसटी डे भी मनाया जाता है। तो ये तीन चीज़ें मैंने आपको पिछली क्लास में बताई थी, तो आप यहाँ से इन तीन चीज़ों को जरूर याद रखें। आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के लिए हमारा पहला क्वेश्चन जो है वो क्या है। तो यहाँ बोल रहा है कि recently which country is participating in AIAF in France for the first time. हाल ही में कौन सा देश पहली बार फ्रांस में AIAF में भाग, भाग ले रहा है। AIAF के बारे में अगर मैं बताऊं आपको तो Annecy international animation festival in France है। अगर हम इसकी बात करें तो ये एक ऐसा फेस्टिवल है जहां पर एनिमेशन से रिलेटेड चीज़ें जो हैं वो अलग-अलग देश अपने हिसाब से पेश करते हैं। तो भारत जो है वो पहली बार इसका हिस्सा बना है और भारत ने पहली बार यहाँ पर भाग लिया है। अब इससे रिलेटेड कुछ और चीज़ों के बारे में अगर मैं बात करूँ तो पहली चीज़ तो ये कि आप AIAF का फुल फॉर्म ही याद रखें। आप याद रखें कि इसका फुल फॉर्म होता है Annecy international animation festival. दूसरा अगर मैं बात करता हूं तो इस ऑर्गेनाइजेशन के अगर हम डायरेक्टर की बात करें तो करंट में इसके जो डायरेक्टर हैं वो है माइकल मरीन, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको ये समझ में आता है कि भारत पहली बार इसका हिस्सा बना है। अब अगर मैं एनिमेशन और वीएफएक्स की बात करूं तो भारत में लगातार इन क्षेत्रों में भी काफ़ी तेज़ी से चीज़ें बढ़ रही हैं और आगे आने वाले समय में भी आप इन क्षेत्रों में काफ़ी विकास देखेंगे और ये काफ़ी हद तक हमारे जीडीपी में कंट्रीब्यूट भी करेंगे, राइट। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन के से हमको ये आइडिया लग गया कि यार भारत जो है उसने AIAF में पहली बार फर्स्ट टाइम हिस्सा लिया है।
सेकंड अगर मैं क्वेश्चन की बात करता हूं तो यहाँ पर आता है where has IOCL partnered with LanzaJet to set up an aviation fuel plant. अगर मैं बात करूं <clears throat> तो एविएशन फ्यूल फ्यूल प्लांट जो है वो किसके आईओसीएल ने लेंजाजेट के साथ में मिलकर और कहां पर स्थापित करने का भी निर्णय जो है वो लिया गया है। तो यहां अगर हम देखें तो इसका राइट आंसर जो है वो हरियाणा है। हरियाणा की अगर हम बात करें तो हरियाणा में ही आईओसीएल या आईओसी जिसको आप जानते हैं, जिसको आप इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के नाम से, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन या इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के नाम से जानते हैं, उसने क्या किया है, लेंजाजेट के साथ में पार्टनरशिप करके और हरियाणा में एक सेटअप किया है, एक फ्यूल एविएशन फ्यूल प्लांट जो है वो स्थापित किया है। ऑब्जेक्टिव की अगर मैं बात करूं तो इसका ऑब्जेक्टिव ये है ताकि आप एविएशन फ्यूल में या एविएशन में जो फ्यूल आप यूज़ कर रहे हैं, जो एरोप्लेन वगैरह में आप फ्यूल यूज़ कर रहे हैं, उसका आप डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बढ़ा सकें, ज़्यादा से ज़्यादा घरेलू उत्पाद जो है उस फील्ड में बढ़ा सके, तो आपको इन चीज़ों को इम्पोर्ट कम करना पड़ेगा, राइट। तो इसके लिए यहाँ पर क्या किया गया है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने लेंजाजेट के साथ हरियाणा में ये फ्यूल प्लांट जो है वो इस्टेब्लिश किया है। आईओसीएल की अगर मैं बात करता हूं तो करंट में आईओसीएल के जो हेड हैं वो कौन है, वो एसएम वैद्य हैं। तो इतनी चीजें आप इसके बारे में जरूर याद रखिए। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो हमको क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोल रहा है कि recently who has been signed by Hyundai as a brand ambassador. अभी हाल ही में किसको, किसने जो है वो एज अ ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर हुंडई ने आ, किस व्यक्ति को यहाँ पर अपने साथ साइन किया है, तो वो व्यक्ति हैं हार्दिक पांड्या। हार्दिक पांड्या की अगर बात करें तो हार्दिक पांड्या के बारे में अगर आप देखेंगे काफी हद तक बहुत लोग इनको पसंद भी करते हैं, बहुत लोग इनको नापसंद भी करते हैं, लेकिन इनकी एक चीज ये देखिए कि कोई व्यक्ति जो है वो किस कंडीशन में और मेहनत कर कर वो कहाँ पर पहुंच सकता है। एक ऐसा इंसान जिसके पास उस कंपनी की गाड़ी खरीदने तक के पैसे नहीं थे, लेकिन वो अपनी मेहनत के दम पर एक, एक ऐसी मंजिल को हासिल कर लेता है कि वो जो कंपनी है वो उस इंसान को अपना ब्रांड एम्बेसडर बना लेती है। बात समझ में आ रही है? तो कहीं ना कहीं इनसे भी आपको चीजें सीखने की जरूरत है। हुंडई की अगर मैं बात करता हूं तो हुंडई जो है वो इंडियन मार्केट में काफी बड़ी कंपनी थी, लेकिन हाल ही में एक रिपोर्ट आई है कि टाटा कंपनी जो है उसने अपने प्रोडक्शन को इतना बढ़ा लिया है कि हुंडई जो है वो पीछे रह गई है। तो अभी टाटा का मार्केट जो है वो काफी अच्छा है, इसको आप जरूर याद रखें। यहाँ पर अगर देखेंगे तो इसका राइट आंसर जो है कि हुंडई ने किसको ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, वो बनाया है हार्दिक पांड्या को। इसमें बाकी चीजें आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Who has been appointed as the director of NHPC recently? हाल ही में एनएचपीसी के डायरेक्टर के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? ये जो व्यक्ति हैं इनका नाम है उत्तम लाल। हाल ही में अगर हम बात करते हैं एनएचपीसी की तो एनएचपीसी के एनएचपीसी में डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है उत्तम लाल जी को। सबसे पहले इसमें आप याद रखें कि एनएचपीसी का फुल फॉर्म क्या है, तो इसको में इसको बोलते हैं national hydro electric power corporation private limited. बात समझ में आ रही है। और ये एक प्रकार के अगर हम देखें तो स्टेट ओन्ड इंटरप्राइजेस है, ठीक है, under the ministry of power government of India, लेकिन उस पर अधिकार जो है वो क्या है, स्टेट का है। तो स्टेट ओन्ड इंटरप्राइजेस है, लेकिन ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में काम करती है। प्रेजेंट डायरेक्टर ऑफ एनएचपीसी की अगर बात करें तो हाल ही में उत्तम लाल को यहाँ पर बनाया गया है। और अगर हम इसके पहले प्रोजेक्ट की बात करते हैं तो सुइल पावर स्टेशन जो है वो चंबा हिमाचल प्रदेश में स्थापित किया गया था। तो इसमें इतनी चीजें आप याद रखें। नेक्स्ट अगर मैं बताऊं आपको तो where has the third meeting of G twenty digital economy working group been held recently. अगर हम देखें तो हाल ही में G twenty digital economy working group की तीसरी बैठक जो है वो कहां पर संपन्न हुई है, तो वो संपन्न हुई है पुणे में। अब अगर मैं बात करूं जी ट्वेंटी की, तो जी ट्वेंटी के बारे में मैंने आपको <clears throat> पहले की क्लासेस में भी कुछ चीज़ों को बताया हुआ है। जी ट्वेंटी के बारे में आपको दो तीन चीज़ें फिलहाल तो बहुत अच्छे तरीके से याद रखनी पड़ेंगी कि जी ट्वेंटी जो है वो है क्या। तो मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि जी ट्वेंटी जो है वो बीस देशों का समूह है, जिसमें से नाइनटीन जो है वो कंट्री और एक अगर हम बात करें तो यूरोपियन यूनियन यहाँ पर आएगा। नेक्स्ट अगर हम देखें तो यहाँ पर जी ट्वेंटी में अगर आप देखें तो यहाँ पर इसके जो हेड हैं वो करंट में नरेंद्र मोदी जी हैं, श्री नरेंद्र मोदी जी हैं। बात समझ में आ रही है, बात समझ में आ रही है। तो करंट में इसके हेड जो है वो श्री नरेंद्र मोदी जी हैं और भारत जो है वो फिलहाल जी ट्वेंटी की मेजबानी कर रहा है। तो इसमें आपको इतनी चीज़ें याद रखनी कि हाल ही में जो जी ट्वेंटी की डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप जो बैठक संपन्न हुई है वो कहाँ पर हुई है, वो पुणे में हुई है। अब यहाँ पर हुआ क्या, तो यहाँ पर देखिए कि G twenty digital economy working group की तीसरी बैठक जो है वो पुणे में हुई। भारत ने Armenia, Sierra Leone, Suriname, Barbuda के साथ में समझौता किया और एमओयू जो है वो मेमोरेंडम ऑफ अंडरटेकिंग को साइन किया। उद्देश्य की अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो जनसंख्या पर लागू डिजिटल समाधान को इंडिया स्टैक को साझा करना, एक दूसरे के साथ में शेयर करना, ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव था। तो आप ये याद रखिएगा, third meeting of digital economy working group Pune Maharashtra में कब से कब तक हुआ है, तो ये हुआ है बारह से लेकर चौदह जून तक, राइट। और कहां पर हुआ है, तो ये हुआ है पुणे में। इसमें इतनी चीजें आप याद रखिए, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं तो आता है recently which states Niwari district has become the country's second Har Ghar Jal district. हाल ही में किस राज्य का निवाड़ी जिला देश का दूसरा हर घर जल जिला बन गया है? तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो आपको सबको पता है कि निवाड़ी जो है वो किसका जिला है, वो है मध्य प्रदेश का।
तो निवाड़ी की अगर हम बात करते हैं तो वो देश का दूसरा ऐसा जिला है, अभी बहुत ज़्यादा पुराना जिला नहीं है, हाल ही में अगर कुछ मैं एक दो सालों की बात पहले की ही बात करूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे कि दो तीन साल पहले निवाड़ी जो है वो एक नया जिला बना है। और किससे अलग होकर ये बना है, तो ये अलग हुआ है, ये अलग हुआ है टीकमगढ़ से, ये अलग हुआ है टीकमगढ़ से, राइट। और एमपी की अगर हम बात करें तो एमपी का ये कौन सा जिला है, तो ये fifty two number, fifty second number का ये जिला है। और निवाड़ी के बाद में, हालाँकि अभी तक कुछ दिनों पहले तक अगर आप देखेंगे तो निवाड़ी जो था वो सबसे नवीनतम जिले के तौर पर जाना जाता था मध्य प्रदेश का, लेकिन अभी एक तिरपनवां जिला भी बन गया है जो है मऊगंज। और मऊगंज किससे अलग हुआ है? ये अलग हुआ है रीवा से। बात समझ में आ रही है? व्हाइट टाइगर का प्लेस है ये। तो ये किससे अलग हुआ है? ये हुआ है रीवा से। तो इसका एमपी का जो नवीनतम जिला है वो है मऊगंज, राइट। तो यहाँ पर अगर आपसे पूछे कि हाल ही में किस राज्य की निवाड़ी जिला देश का दूसरा हर घर जल जिला बन गया है, तो वो बन गया है मध्य प्रदेश का। अब अगर हर जल घर की मैं बात करता हूं तो एक जल जीवन मिशन के तहत एक योजना चलाई गई, जिस योजना में जिले स्तर पर और अलग-अलग लेवल पर इस प्रकार की चीजें की गई कि वहां पर हर घर में हर व्यक्ति को कम से कम शुद्ध पेय पेय युक्त पानी जो है वो वहां तक क्या किया जा सके, पहुंचाया जा सके। इसके लिए जल जीवन मिशन के तहत एक योजना जो हर घर जल के तौर पर है उसको चलाया गया। अब ये दूसरा जिला बना है तो क्वेश्चन ये उठता है कि सर पहला जिला कौन सा है? तो देश का दूसरा जिला बना है, बात समझ में आ रही है ना। तो देश का पहला जिला कौन सा है? ये तो एमपी में, चलिए इसने बढ़िया चीज हो गई, लेकिन अगर हम पहले की बात करते हैं तो पहला जो है वो कौन सा है? तो पहला है बुरहानपुर। अगर आप देखेंगे तो वहां पर आपको दिखाई देगा कि ये है बुरहानपुर, और बुरहानपुर पहला ऐसा जिला है जहां हर घर जल जैसी चीजें जो हैं वो देखने को मिल रही हैं, और प्रत्येक परिवार को प्रत्येक घरों में पीने युक्त पानी जो है उसकी सप्लाई जो है वो पहुंच चुकी है। तो बुरहानपुर जो है वो फर्स्ट है और निवाड़ी जो है वो सेकंड है, ये आप जरूर याद रखेंगे। बात समझ में आ रही है। तो मध्य प्रदेश का निवाड़ी जिला प्रदेश का दूसरा हर घर जल जिला बन गया है। रिपोर्ट अनुसार जिले के सभी दो सौ तिरपन गांव पचपन हजार छह सौ पैंतालीस घर में नल से पानी पहुंच गया है। और उद्देश्य की अगर हम इसके बात करते हैं तो 100% हर घर नल से शुद्ध पेयजल पहुंचाने का संकल्प सिद्ध करना है। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट अगर हम देखें तो बोल रहा है कि मध्य प्रदेश का बुरहानपुर जिला जो है वो प्रदेश का पहला हर घर जल जिला है और निवाड़ी जो है वो बावनवा जिला है, लेकिन ये नवीनतम नहीं है, अब नहीं है फिलहाल। क्यों? क्योंकि अब नवीनतम जिला मऊगंज आप याद रखिए। तो अगर आप एमपी की बात कर रहे हैं तो उसका जो लेटेस्ट डिस्ट्रिक्ट है वो है मऊगंज। बात समझ में आ रही है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर तो बोल रहा है कि recently in which state Bihu festival has been celebrated. यहाँ अगर आप देखेंगे तो ये आपको ट्राइब दिखाई दे रही है, बात समझ में आ रही है। यहाँ पर <clears throat> ये समझ में आ रहा है कि यार ये जो विहकू उत्सव है ना, ये एक तरीके का ऐसा उत्सव है, अगर मैं विहकू उत्सव के बारे में बताऊं तो एक तरीके का एग्रीकल्चर फेस्टिवल है। और एग्रीकल्चर फेस्टिवल में कैसा कि जब धान की बुआई की जाती है ना, तो उस धान के बुआई के टाइम पर ही एक जनजाति है जो क्या करती है, वो अपने भगवान से, अपने ईश्वर से इस बात की प्रार्थना करती है उस उत्सव के माध्यम से कि हमारी फसलों की आप रक्षा करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फसल जो है वो अच्छे तरीके से चीज़ें जो हैं वो हो जाए। इसके लिए वो उत्सव के माध्यम से एक प्रार्थना की जाती है और वो उत्सव के तौर पर मनाया जाता है और वो है विहकू उत्सव। और वो किस स्टेट के द्वारा मनाया जाता है तो वो है अरुणाचल प्रदेश के द्वारा। अरुणाचल प्रदेश में विहकू उत्सव का अर्थ होता है धान रोपाई उत्सव, कृषि मौसम की शुरुआत का प्रतीक माना जाता है ये। और सामान्य तौर पर ये अगर हम देखेंगे तो तांगसा जनजाति जो है, बात समझ में आ रही है, याद रखिएगा, तांगसा जनजाति जो है वो इस उत्सव को मनाती है और कब मनाती है, जब वो धान की रोपाई करती है। बात समझ में आ रही है, रोपाई समझते हैं ना, तो जब वो धान की रोपाई करती है उस टाइम ड्यूरेशन पर उसको एक उत्सव के तौर पर मनाती है। और इसलिए ताकि फलदायी फसल और प्राकृतिक आपदाओं से सुरक्षा के लिए देवताओं से एक सामूहिक याचना जो है वो यहाँ पर की जा सके। इस उत्सव का मेन उद्देश्य यही होता है। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं, Recently, the Chief Minister of where has unveiled the one-time settlement scheme. इनको तो आप पहचानते ही होंगे, मुझे आंसर बताने की भी आवश्यकता नहीं है। दिल्ली वन टाइम सेटलमेंट योजना, राज्य में सात लाख उपभोक्ता के पानी बिल होंगे जीरो, राइट। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो आपको ये पता है कि जो दिल्ली के सीएम हैं श्री अरविंद केजरीवाल जी, उन्होंने क्या बोला है कि दिल्ली में हम जो नल जल या पानी का जो बिल आया है लोगों का, उसको हम क्या कर देंगे, वन टाइम सेटल कर देंगे और वो पूरे तरीके से क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो कौन सा स्टेट है जिसने ये किया है, तो वो दिल्ली है। दिल्ली ने अभी क्या किया है, दिल्ली ने ही जो पानी के बिल है उनको माफ़ किया है, तो याद रखिएगा। दिल्ली सरकार ने पानी के सालों पुराने बकाया बिलों के लिए वन टाइम सेटलमेंट की स्कीम की घोषणा जो है वो कर दी है। योजना कब से प्रारंभ होगी, तो फर्स्ट अगस्त से होगी और सत्ताईस लाख साठ हजार लोग जो है, मतलब कनेक्शन जो है वो देखने को वहां पर मिल रहे हैं। बात समझ में आ रही है। दिल्ली में ही ऐसी चीजें हैं। हालांकि अगर मैं इसके बारे में बताऊं तो ये तो बहुत अच्छा नहीं माना जाता है कि आप कुछ चीजें, है ना, कुछ चीजें जो हैं वो फ्री में दें लोगों को। बात समझ में आ रही है। बेसिक चीज़ों के तौर पर ये ठीक है कि जो नेसेसरी चीज़ें हैं, जो अनिवार्य चीज़ें हैं, अगर सरकार कैपेबल है, अगर गवर्नमेंट जो है वो उस चीज़ के लिए कैपेबल है, तो वो उसकी ये आ, मतलब लाइबिलिटी है कि वो उन चीज़ों को लोगों तक पहुंचाए। लेकिन मैक्सिमम चीज़ों को अगर आप फ्री की आदत डाल देंगे तो फिर वो समस्या होगी। एक तरीके से सही भी है, लेकिन उसका दूसरा पक्ष जब देखेंगे तो थोड़ा सा, तो जब सोशल इश्यूज के बारे में कभी बात होगी तो फिर वहां पर हम बात करेंगे। अभी current affairs में आप दिल्ली याद रखिए कि कौन सा स्टेट ने ऐसा किया है, तो वो किया है दिल्ली ने।
Recently World Bank has launched its first road safety project in South Asia in in South Asia in which city. हाल ही में विश्व bank ने दक्षिण एशिया में अपनी पहली सड़क सुरक्षा परियोजना की शुरुआत की है और किस शहर में की है, तो उस शहर का अगर मैं आपको नाम बताऊँ तो वो ढाका में की गई है। बात समझ में आ रही है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, अगर मैं बात करूँ कि recently World Bank the launch the its first road safety project, तो नाम में ही है कि इस प्रोजेक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है कि रोड में, रोड के में जो भी चीज़ें देखने को मिल रही हैं, जो भी ट्रैवल हो रहा है या जिस प्रकार का ट्रैफिक है, वहाँ पर रोड सेफ्टी जैसी चीज़ें जो हैं वो की जा सके और एक्सीडेंट की चीज, एक्सीडेंट जैसी चीज़ों को कम किया जा सके, उसके लिए इस प्रकार का प्रोजेक्ट पहली बार वर्ल्ड bank ने किस कंट्री के, किस सिटी में स्थापित किया है, किस सिटी में करने का काम कर रही है, वो है ढाका में। बात समझ में आ रही है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ वर्ल्ड bank की, बाकी चीजें तो आपको पता ही है कि कितने का प्रोजेक्ट है, 358 मिलियन यूएस डॉलर का ये प्रोजेक्ट है। और जो हाईवेज में जोखिम है, जो रिस्क है, उस रिस्क को कम करने के लिए, एक्सीडेंट्स की घटनाओं को कम करने के लिए इस प्रकार की चीजें की गई हैं। 358 मिलियन यूएस डॉलर का है, ठीक है, और बांग्लादेश के ढाका में किया गया। अब इसमें कुछ चीजें और आपको जानने की जरूरत है, जैसे अगर मैं बात करूं वर्ल्ड bank की, तो वर्ल्ड bank जो है वो <clears throat> कहाँ है, किस तरीके से काम करता है, क्या होता है, उसके बारे में थोड़ा सा बेसिक जो है वो आपको जरूर पता होना चाहिए। अगर आप देखिए वर्ल्ड bank के बारे में, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो कंट्री डिस्ट्रॉय हो गई थी, उन कंट्रीज के डेवलपमेंट के लिए न्यूयॉर्क के ब्रेटन वुड्स नामक जगह पर एक समिट हुई। बात समझ में आ रही है। और उस समिट में दो इंस्टीट्यूशन के, दो इंस्टीट्यूशन, दो संस्थानों के स्थापना का बात कही गई, और वो दो संस्थान थे कौन से, एक था वर्ल्ड bank और एक था आईएमएफ। बात समझ में आ रही है। अब यहाँ पर मैं ये बोल रहा हूँ कि जो वर्ल्ड bank है और आईएमएफ, इन दोनों का इंस्टीट्यूशन जो है उनकी स्थापना ब्रेटन वुड्स समिट में बोल आ, की गई, इसलिए यहाँ पर इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं Bretton Woods twins, Bretton Woods की जुड़वा बहनें। बात समझ में आ रही है। अब अगर इसमें मैं वर्ल्ड bank की बात करता हूं तो यहाँ पर आप याद ये रखिएगा कि वर्ल्ड bank जो होता है, वर्ल्ड bank में जो हेड होंगे वो हमेशा अमेरिकन होंगे। बात समझ में आ रही है। जो हेड होंगे वो हमेशा अमेरिकन होंगे और आईएमएफ में जो हेड होंगे वो हमेशा यूरोपियन होंगे, ये रूल है। बात समझ में आ रही है। और करंट में अगर मैं इसके हेड की बात करता हूं तो करंट में अगर आप देखेंगे तो इसके हेड कौन है, तो इसके हेड हैं बंगा। बात समझ में आ रही है। किसने, अजय बंगा जो है वो इसके हेड हैं, और किसको इन्होंने रिप्लेस किया है, तो डेविड आर मालपास को इन्होंने रिप्लेस किया है, और भारतीय मूल के हैं, ठीक है, भारतीय मूल के हैं, पुणे से ये बिलोंग करते हैं, लेकिन अगर आप देखेंगे तो वहां पर अमेरिकन सिटीजनशिप जो है वो इनके पास में है, इसलिए वो वर्ल्ड bank के अगर आप देखेंगे तो वर्ल्ड bank के हेड बन गए हैं। वर्ल्ड bank के हेडक्वार्टर की अगर मैं बात करूं तो कहां पर है, तो वो है वॉशिंगटन डीसी में, और करंट में इसमें 189 कंट्री जो है वो मेंबर है। ये कुछ बेसिक चीज़ें आप जरूर याद रखिए, बात समझ में आ रही है। तो ढाका में इन्होंने क्या किया, वर्ल्ड bank ने लॉन्च किया है safety project, road safety project, और बांग्लादेश के ढाका में कितना अमाउंट है, 358 मिलियन यूएस डॉलर। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आ रहा है which organisation has recently launched Vigyan Vidushi programme. तो विज्ञान विदुषी प्रोग्राम जो है वो किस संस्थान के द्वारा अभी हाल ही में शुरुआत की गई है, तो वो शुरुआत की गई है Tata Institute of Fundamental Research. Vigyan Vidushi programme जो है वो शुरुआत की गई, ग्रीष्मकालीन प्रोग्राम है, और जो फिजिक्स पढ़ने वाली गर्ल्स हैं, लड़कियां हैं, सामान्य तौर पर उनके लिए एक प्रकार का प्रोग्राम जो है वो चलाया गया है, ठीक है, और ताकि उसमें वो नई नई चीज़ें जो हैं वो सीख सकें, एक तरीके के समर प्रोग्राम के तौर पर है। इसमें आपको कुछ चीज़ें देखने लायक हैं कि टी I F R का फुल फॉर्म देखिए तो Tata Institute of Fundamental Research एक प्रकार का ग्रीष्मकालीन प्रोग्राम है, समर प्रोग्राम है, ठीक है, और एमएससी स्तर में भौतिकी या फिजिक्स पढ़ने वाली जो छात्राएं हैं उनके लिए ग्रीष्मकालीन कार्यक्रम है। अगर मैं इसकी पार्टनर इंस्टीट्यूट की बात करता हूं तो Homi Bhabha Centre for Science Education जो है H B C S E Mumbai में, वो इसका पार्टनर इंस्टीट्यूशन है। और इसकी स्थापना अगर मैं टी I F R की बात करूं तो 1945 में इसकी स्थापना हुई थी under the direction of Homi Bhabha के डायरेक्शन में इसकी स्थापना की गई थी। TIFR received the status of deemed university in June 2002। तो TIFI की अगर मैं बात करूं तो डीम्ड यूनिवर्सिटी या सम विश्वविद्यालय की जो एक दर्जा है, जो एक स्टेटस है, उसको कब मिला है, वो मिला है 2002 में। तो अगर आपको ये पूछा जाए कि कौन सी इंस्टीट्यूट, अगर आपसे ये पूछा जाए कि विज्ञान विदुषी प्रोग्राम किसने चालू किया तो वो किया है Tata Institute of Fundamental Research ने। बात समझ में आ रही है? तो आज के लिए ये हमारे पास चीज़ें थी, हमारे पास में क्वेश्चन थे जिनके बारे में हमने देखा है। आज आपके लिए जो क्वेश्चन है वो है recently which country will host the IIAS conference on administrative reform in 2025। हाल ही में कौन सा देश 2025 में प्रशासनिक सुधार पर IIAS सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो इसके लिए आप जरूर इसका आंसर बताएं, कमेंट करें और बताएं कि आखिर ये कौन सा देश है जो इसकी मेजबानी करने वाला है। बात समझ में आ रही है? ये कुछ चीज़ें थी आज के लिए हमारे पास में। और आज के अगर हम देखें तो अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग प्रकार से जो मेन मेन चीज़ें हो रही थी वो आपके सामने मैंने रखी है। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो इसके आगे बात करेंगे, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो कुछ और चीज़ों की देश दुनिया के बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी उनके बारे में चर्चा करेंगे, राइट। पढ़ाई करते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.